उत्राखंड में आज से बज़ट सतर का हंगामेदार आगाज हुआ, एक तरफ तो सतर के शुरुबात हो रही थी, तो दूसरी तरफ कॉंग्रिस ने ता सदन के बाहर हंगामा करने में लगे पूर। उत्राखंड की ग्रिश्म कालीन, राजधाने गैर सेंड में राज़िपाल गुर्मीत सिंग्या विभाशुन के साथ ही सोभवार से विधान सभा के बज़ट सतर की शुरुबात है। सारे ऐसे मुद्दे हैं, ट्रिपल ऐसी, घोटाला, पटवारी पेपर लीग, ये सारे ऐसे मामले हैं जिसमें सरकार पूरी तरफ के फेल है। पक्षी अमलों का नाकाम करने का दबाव भी उन पर रहने का। घाजिबाद में नियमु के अंदेखी करने वाले एपेक्स प्राइवेट बिल्डर के खिलाब शिकार के बावजूद अब तक कोई कारवाई नहीं हुई है। घाजिबाद के सिधार्ट विहाद योशन में बने दक्रिमिलेन ससाइटी ने फ्लैट निर्मान में जो नहीं मता बढ़ती थी। उसके खिलाब जाज और कारवाई के नर्देश के बाब जो तब तक आवास विकास परिशत की तरफ से कोई कारवाई नहीं हुई है। के 118-118 फ्लैट बनारे थे लेकिन अपेक्स विल्टर ने अब तक ये फ्लैट नहीं बनाये है। यही नहीं अपेक्स ने ससाइटी में अभी तक किसी फ्लैट का रेजिस्ट्रेशन तक नहीं कराया। इस मामली में आवास आयुकतर रणवीर प्रसाद ने 14 दुसंबर 2022 को ABP गंगा से बात करते हुए नियम अनुसार कारवाई कंडी की बात कही थी। लेकिन आवास विकास परिशद इस मुद्ने पर कुछ भी बोलने से बच्चिता नजर आ रहा है। वारल वीडियो को जांच में शामिल करके एक्शन लेने वाली है। इसके साथी तौकी रजा ने हिंदू समाज पर भी रिशाना साधा था। उसमें सोकी रजा मुख्या रूपी था। सबा सांसात शपीको रहमान बर्क ने इस मामले में कानून के साथ चलने की हिदायती है। तौकी रजा पहली भी कई बार विबादित बयात दे चुके हैं। परिश्टे दिनों उन्हें विश्वे हिंदू परिशद और बजन्ग दल को आतन की संगचन बताया था। और औरंग जेप को दुनिया में सबसे बहतर किरदार बताया था। एबी पी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी